वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग Geography के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर अप करेंगे। लास्ट जो हमारा वीडियो था उसमें हमने 838 नंबर के क्वेश्चन तक कवर अप कर लिया था। आज जो है आठ सौ उनतालीस नंबर के क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। धीरे धीरे करके हमारा टारगेट जो है तीन हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस को कवर अप करने का ये अचीव होगा। बस आपको डेली बेसिस पर जो वीडियोस आ रहे हैं इनको देखते रहना है और जो क्वेश्चंस आपको नहीं आते हैं उनको कहीं माइक्रो नोट्स की फॉर्म में अपने पास रख लेना है। अदरवाइज अगर आप ये वाला पीडीएफ चाहते हैं तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर जो कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं study for civil services के, उनसे आप डिमांड कर सकते हैं। They will let you know कि कितना इसमें फ़ीस लगेगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको वही बताएंगे। बट यहाँ पर आप फ्री ऑफ कॉस्ट इन वीडियोस को देख सकते हैं और सारी चीज़ें कवर अप कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके समीक्षा अधिकारी के लिए, बीईओ के लिए, यूपीपीसीएस, लोअर पीसीएस और किसी भी एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, सो मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि आप तुरंत जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को प्रेस करें और डेली बेसिस पर जो ये वीडियोस आ रहे हैं इनको ज़रूर देखें। सो आइए शुरू करते हैं। आज के अपने इस पहले क्वेश्चन से पूछा गया है कि वायुदाब सबसे कम होता है शीत ऋतु में, वसंत ऋतु में, शरद ऋतु में या फिर ग्रीष्म ऋतु में। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी, यानी कि ग्रीष्म ऋतु में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा गया है कि वायु, उच्च वायु, उच्च जो दाब क्षेत्र है उससे भूमध्य सागर की ओर चलने वाली जो पवनें हैं वो कैसी होती हैं? पछुआ हवाएं होती हैं, व्यापारिक पवनें होती हैं, मानसूनी पवनें होती हैं या फिर समुद्री पवनें होती हैं। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी, यानी कि जो व्यापारिक पवनें हैं ये आपकी उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य सागर की ओर चलती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि इसमें से कौन सा ऐसा युग्म है जो कि सुमेलित नहीं है, जो इनकरेक्टली मैच्ड है वो आपको यहाँ पर बताना है। अब पहला यहाँ पर दिया हुआ है फॉन, ये आपका जो हवाएं हैं कहाँ चलती हैं? एल्प्स पर्वत पे, सही बात है। बोरा की बात करें तो ये पोलैंड, ये यहाँ पर इनकरेक्ट है और आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, क्योंकि हमें यहाँ पर इनकरेक्ट चूज करना है। मिस्ट्रल की बात करें, राइन घाटी में चलने वाली हवाएं हैं। खमसिन।
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
की बात करें मिस्र में चलती हैं। सो ये तो सही है बट बोरा यहाँ पर इनकरेक्टली मैच्ड है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और इसमें एक तरफ आपको स्थानीय वायु का नाम दे रखा है और एक तरफ आपको संबंधित देश दिया हुआ है और आपसे पूछा गया है कि उपर्युक्त में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है। जो सही सुमेलित नहीं है वो हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम बात करें किसकी, सिरक्को की। ये दिया हुआ है कहाँ पर, फ्रांस में, ठीक है। तो ये पहला ही यहाँ पर इनकरेक्ट है। सो इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें बोरा की, तो ये इटली यहाँ पर सही है। ब्लिजार्ड की बात करें तो ये Canada, this is also correct. तो सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन ए, यानी कि केवल एक, ये यहाँ पर इनकरेक्ट है। जो सुमेलित नहीं है वही आपको यहाँ पर चूज करना है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित देशों में किसमें कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के 70% भाग पर वन पाए जाने बन, बनाए रखने का संवैधानिक प्रावधान है। अब ये मालदीव है, नेपाल है, भूटान है या फिर अफगानिस्तान। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पर, ऑप्शन सी, यानी कि भूटान। भूटान में ये संवैधानिक प्रावधान है कि 70% जो भौगोलिक क्षेत्र है उसमें वन को बना के रखना है, यानी कि फॉरेस्ट वहाँ पर होना ही चाहिए। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है निम्नांकित में से कहाँ विस्तृत उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। अब ये कांगो घाटी है, ये गंगा घाटी है, होंगहो घाटी है या फिर मारे, आ, मरे डार्लिंग घाटी है। कहाँ पर जो है विस्तृत उष्णकटिबंधीय वर्षा वन ये जो है पाए जाते हैं। तो सही आंसर क्या आएगा, ऑप्शन ए, यानी कि कांगो घाटी। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में पूछा गया है टैगा वन, ये विशिष्टता है भूमध्य रेखीय क्षेत्र की, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र की, उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की या फिर सम शीतोष्ण क्षेत्र की। सो जब हम बात कर रहे हैं टैगा वन की तो सही आंसर यहाँ पर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन डी, यानी कि सम शीतोष्ण क्षेत्र की विशेषता है टैगा वन। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि कोणधारी वन ये नहीं पाए जाते अमेजोनिया में, स्कैंडिनेविया में, कनाडा में या फिर फिनलैंड में। कहाँ पर जो है ये कोणधारी वन नहीं पाए जाते हैं। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन ए, यानी कि अमेजोनिया में कोणधारी वन जो है वो नहीं पाए जाते। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया है मुख्य कारक जो किस क्षेत्र के जलवायु को निर्धारित करता है वो क्या है, ऊंचाई है, अक्षांश है, वनस्पति का प्रकार है या फिर समुद्र से उसकी समीपता है। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन बी, यानी कि अक्षांश। ये जो है निर्धारित करता है किसी क्षेत्र की जलवायु को। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में है? ये दक्षिणी अमेरिका है, उत्तरी अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया या फिर एशिया। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी, यानी कि एशिया। एशिया में सभी प्रकार के जलवायु कटिबंध पाए जाते हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इसमें पूछा गया है कि कौन सा एक युग्म है जो कि सुमेलित है। आर्द्र शीत ऋतु जो है वो ग्रीष्म शीत ऋतु, ये दोनों ही इटली में पाई जाती हैं। वर्ष भर आर्द्रता बनी रहती है सूडान में, आर्द्र ग्रीष्म ऋतु और शुष्क शीत ऋतु ये ईरान में पाई जाती है। और अगर हम बात करें वर्ष भर शुष्क रहना तो ये चिली कौन सा है जो कि यहाँ पर सुमेलित है ये बताना है। तो सही आंसर कौन सा होगा आपका? ऑप्शन ए, आर्द्र शीत ऋतु की बात करें या फिर शुष्क ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो ये जलवायु कहाँ की है? इटली की है। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में आपको दो सूचियाँ दे रखी हैं, एक तरफ आपको जलवायु की किस्म दे रखी है और एक तरफ दिया हुआ है उससे संबंधित क्षेत्र, और आपको इसको यहाँ पर मिलान करके बताना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं किसकी, विषुवतीय क्षेत्र की। तो विषुवतीय क्षेत्र की बात करें तो ये आपका कॉन्गो, इससे रिलेशन इसका रहेगा। कॉन्गो में जो जलवायु है विषुवतीय प्रकार की है। भूमध्य सागरीय जलवायु की बात करें तो कैलिफोर्निया से रिलेट करेंगे इसको। मानसून जलवायु की बात करें तो ये आपका सूडान से, सॉरी बांग्लादेश से रिलेशन होगा इसका, मतलब बांग्लादेश की जलवायु कैसी है, मानसूनी है। सावना की बात करें या फिर सवाना की बात करें तो ये आपका सूडान की जलवायु को इंगित करता है। सो इस तरीके से जो हमारा कोड आएगा वो क्या आएगा आपका फोर वन टू और थ्री, ठीक है। ऑप्शन ए जो होगा वो यहाँ पर सही आंसर होगा। इसके बाद आज के सेशन के आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि नीचे दो, दो वक्तव्य दे रखे हैं, एक है आपका असर्शन और दूसरा है रीज़न। आपको बताना है कि भाई इसमें से कौन सा कूट है, जो कोड यहाँ पर दिया हुआ है वो सही होगा। तो सबसे पहले स्टेटमेंट और रीज़न को देखते हैं। स्टेटमेंट है भूमध्य सागरीय प्रदेशों में जाड़ों में वर्षा होती है, और कथन जो उसका रीज़न है वो क्या है आपका कि जाड़े में यहाँ पछुआ हवाएं चलती हैं। तो ये एकदम सही है, दोनों ही चीज़ें, दोनों ही स्टेटमेंट ठीक हैं, रीज़न असर्शन दोनों सही हैं, ठीक है। और जो रीज़न है ये फुल्ली एक्सप्लेन कर रहा है कि क्यों भूमध्य सागरीय प्रदेशों में जाड़ों में वर्षा होती है। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पर पछुआ हवाएं चलती हैं जाड़े में। तो सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन ए की ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है वो ए की सही व्याख्या है। सो दोस्तों आज के इस वाले सेशन को अब यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग प्रीवियस वीडियोस को देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाकर काफ़ी सारे वीडियोस आ चुके हैं, उन वीडियोस को देखिए और जो आपको क्वेश्चंस ना आते हो उनको कहीं माइक्रो नोट्स की फॉर्म में ज़रूर सेव करिए। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.